जेएसपीएल में शानदार मुनाफा कमाने का मौका, मोतीलाल ओसवाल ने दी निवेश की सलाह। ब्रोकरेज फर्म मोतीलाल ओसवाल ने इस शेयर के प्राइस में 27 फीसदी तेजी आने की उम्मीद जताई है। उसने इस शेयर को खरीदने का अपनी सलाह बनाए रखी है। उसने कहा है कि यह कंपनी अपनी क्षमता बढ़ा रही है, इससे इसका रेवेन्यू बढ़ेगा और मार्जिन भी अट्रैक्टिव हो जाएगा। इसने इस शेयर के लिए 720 रुपए का टारगेट प्राइस दिया है, जो 23 जून को स्टॉक के क्लोजिंग प्राइस से 27 फीसदी ज्यादा है। आप अगर शानदार मुनाफा देने वाले स्टॉक की तलाश में हैं तो jindal steel and power JSPL में इन्वेस्ट कर सकते हैं। ब्रोकरेज फर्म मोतीलाल ओसवाल ने इस शेयर के प्राइस में 27 फीसदी तेजी आने की उम्मीद जताई है। उसने इस शेयर को खरीदने का अपनी सलाह बनाए रखी है। उसने कहा है कि यह कंपनी अपनी क्षमता बढ़ा रही है, इससे इसका रेवेन्यू बढ़ेगा और मार्जिन भी अट्रैक्टिव हो जाएगा। इसने इस शेयर के लिए 720 रुपए का टारगेट प्राइस दिया है, जो 23 जून को स्टॉक के क्लोजिंग प्राइस से 27 फीसदी ज्यादा है। ब्रोकरेज फर्म ने कहा है कि जिंदल स्टील क्रूड स्टील उत्पादन की क्षमता बढ़ाने के लिए चौबीस हजार करोड़ रुपए खर्च कर रही है। क्षमता छियासठ फीसदी बढ़ेगी। इस पूंजी निवेश से जिंदल की स्टील उत्पादन क्षमता छियासठ फीसदी बढ़ जाएगी। प्रति टन कैपेक्स तीन सौ नब्बे डॉलर आएगा। यह इंडस्ट्री में सबसे कम है। उसने कहा है कि कैपेसिटी और मार्जिन बढ़ने से कंपनी की ग्रोथ की अच्छी संभावना दिखती है। इससे फ्लैट स्टील का मिक्स बढ़कर सत्तर फीसदी पहुंच जाएगा, जो अभी तीस से तैंतीस फीसदी है। जेएसपीएल का स्ट्रक्चरल शिफ्ट जो लॉन्ग स्टील मैन्युफैक्चरर से फ्लैट स्टील मैन्युफैक्चरर के रूप में हो रहा है, वह कंपनी के लिए लॉन्ग टर्म में फायदेमंद दिख रहा है। ब्रोकरेज फर्म के एनालिस्ट्स का मानना है कि जेएसपीएल की स्थिति इंडस्ट्री में काफी मजबूत है। स्ट्रॉन्ग रॉ मटेरियल लिंकेजेज से प्रोडक्शन बेहतर होगा और समय पर गुड्स की सप्लाई हो सकेगी। कंपनी ने हाल में चार थर्मल कोल ब्लॉक हासिल किए हैं। इनमें उत्कल सी, उत्कल बी एक और बी दो और गारे पाल्मा फोर छह शामिल हैं। एक बार इनके चालू हो जाने पर इनसे बारह पंद्रह मैट्रिक टन थर्मल कोयले की कंपनी की जरूरत पूरी होगी। जिंदल स्टील पहले प्राइवेट सेक्टर की कंपनी है जिसे इंडियन रेलवेज की तरफ से रेगुलर रेल सप्लायर का लेबल मिलेगा। तीन साल में तीन सौ फीसदी रिटर्न। जेएसपीएल के शेयर में तेईस जून को गिरावट देखने को मिली। यह शेयर दो दशमलव सात नौ फीसदी गिरकर पाँच सौ सड़सठ दशमलव आठ शून्य रुपये पर बंद हुआ। कंपनी के शेयर में सिर्फ एक महीने में ग्यारह फीसदी का उछाल आया है।
बीते एक साल में इसने करीब 80 फीसदी रिटर्न दिया है। मई में इस शेयर में 11 फीसदी गिरावट आई थी। यह शेयर इस साल एक फरवरी को छह सौ बाईस रुपये पर पहुंच गया, जो इसका बावन हफ्ते का सबसे हाई लेवल है। पिछले तीन था साल में यह शेयर 305 फीसदी चढ़ चुका है।